अस्सलाम वालेकुम जी। अभी मैंने एक YouTube पर लाइव सेशन किया है सुहेब के साथ और ये वीडियो इस वक्त मेरी पब्लिश हो चुकी है, लेकिन मैं इसका इसकी डिस्क्रिप्शन ऐड करना चाह रहा हूँ, मैं इसका टाइटल ऐड करना चाह रहा हूँ और मैं इसके टैग्स ऐड करना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो मतलब एक क्विक वे क्या है ये सब कुछ ऐड करने का, because I don't want to spend too much time on this. तो मैं जाता हूँ ChatGPT के ऊपर। So why not we use ChatGPT. मैं इसको जाके बताता हूँ जी, मैं इसको पूरी पहले बात बताऊँगा। मैं इसको कहता हूँ जी, I had a live session with Suhaib on YouTube where we discussed about client first. Sohaib showed me a Webflow project where I guided him on how to make use of client first and what are the good practices. ठीक है, मैं कह देता हूँ जी we also discussed about fluid responsive and CMS collection lists. ठीक है जी, इसको अब अब मैं कहता हूँ जी, आम, इसको मैं कहता हूँ कि write the video title and and description for me, write me the YouTube video title and the description on the given information. ठीक है, देखते हैं जी क्या करता है ये। तो उसने टाइटल मुझे दे दिया client first web design best practices for building websites, और यहाँ पे उसने मुझे सारा बता दिया। In this live session on YouTube we explore the concept of client first web design with the help of a practical example. Our host Suhaib shares a Webflow project and our expert guest guide him on incorporating client first principles into the design. The session covers topics such as fluid responsive design, CMS collection list, and best practices for creating websites that put the needs and preferences of the client first. ठीक है, तो इसने बाकी आगे इसमें मिर्च मसाले अपनी तरफ से ऐड कर दिए हैं कि whether you are a web designer or a business owner looking to build a website, this session offers valuable insights into creating a site that truly meets the need of your target audience. तो I do not want to spend too much time on this. मैं इसमें कुछ मज़ीद चेंजिंग्स कर सकता हूँ। ठीक है, मैं आपके आपको दिखाने के लिए मैं इसमें फ़िलहाल कोई और चेंज नहीं कर रहा।
मैं इसको कॉपी करता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ and we shares a project. यहाँ पे मुझे थोड़ा सा लगा था कि इसने आर एक्सपर्ट का वर्ड यूज़ किया, our expert guest, our host Sohaib shares a Webflow project where we discussed where we discussed on incorporating client first principles into the design. Where we discussed about, पता नहीं भी थोड़ी सी इंग्लिश को आप इग्नोर कीजिएगा अगर कहीं पे मिस्टेक हो जाती है। We we discussed about incorporating client first into the design, ठीक है। बाकी I think it looks good. Title इसने यहाँ पे ये वाला दिया था, मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी, लेकिन मैं इसमें एक चीज़ ऐड करूँगा, web design client first in Webflow, ठीक है, best practices for building websites. तो मैं इसको कर लेता हूँ और उसके बाद मुझे यहाँ पे टैग्स चाहिए, I need tags. तो मैं कहता हूँ कि generate twenty tags on the same topic. इसको मैं कह देता हूँ twenty tags for the YouTube video on the same topic. इसको आगे मैं एक और इंस्ट्रक्शन देता हूँ ताकि मुझे कॉपी पेस्ट करने में आसानी रहे। Write all tags in one line with and separate them with comma, ठीक है। तो जी हमारे पास ये कुछ इसने टैग्स हमें दे दिए, क्लाइंट फर्स्ट का टैग यूज़ हो रहा है, वेब डिज़ाइन का, रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन का, यूज़र एक्सपीरियंस का, यूएक्स का, डिज़ाइन थिंकिंग, यूज़र सेंटर्ड। तो इसमें आप मज़ीद चेंजिंग्स कर सकते हैं, आप इसे ट्वेंटी भी ले सकते हैं, फिफ्टी भी ले सकते हैं, so it's up to you. तो मैं इसको करता हूँ, अब मुझे एंड वाले के साथ भी कॉमा चाहिए, ठीक है, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। मैं इसको यहाँ भी पेस्ट करता हूँ, कॉमा ऐड करता हूँ, फिर उसको दोबारा कॉपी कर लेता हूँ और वापस आके यहाँ पे सिंपल पेस्ट करूँगा और मेरे सारे के सारे टैग्स ऐड हो जाएंगे। कॉमा मुझे इसलिए चाहिए क्योंकि देखिए मैं जो भी यहाँ पे कीवर्ड ऐड करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं ऐड करता हूँ वेबफ्लो सी एम एस, मैं कॉमा प्रेस करूँगा तो वो एक टैग के तौर पे ऐड हो जाएगा। तो मैंने इसलिए क्लाइंट फर्स्ट ये जीपीटी से कहा कि मुझे टैग भी दे और साथ उसके कॉमा भी ऐड करता जाए, ताकि जैसे ही वो मैं पेस्ट करूँ तो वो कॉमा की बेसिस के ऊपर उस वर्ड को एज अ टैग के तौर पे कंसिडर कर ले। सो, अब मेरा काम हो गया आसान। इसमें से दे, आप देख सकते हैं कि अगर आपको यूएक्स डिज़ाइन नहीं चाहिए, आपको फॉर एग्ज़ाम्पल यूज़र एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, इसने फ्लूइड रिस्पॉन्सिव का टैग यूज़ किया, तो मतलब आप देख सकते हैं इसमें मज़ीद भी ऐड कर सकते हैं, उसको मज़ीद चीज़ें समझा भी सकते हैं। मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ fluid responsive, Finsweet extension हमने इसमें यूज़ की थी, ठीक है, फिनस्वीट क्लाइंट फर्स्ट, और इसमें से हम कुछ चीज़ें निकाल देते हैं जो कि जैसे वेब, अच्छा वेबसाइट डिज़ाइन और web design, okay, design techniques, design trends, design guidelines, user centred design, design thinking, okay, और इसको हम सिंपल यहाँ पे जाके कर देंगे सेव। तो इस तरह से हम लोग टाइटल, डिस्क्रिप्शंस, टैग्स और बेशुमार चीज़ें ChatGPT को यूज़ करते हुए कर सकते हैं। तो लेकिन मैंने इसमें कोई ज़्यादा चेंजिंग्स नहीं की, लेकिन रिकमेंडेड ये है कि जब आप वहाँ से ChatGPT आपको जनरेट करके दे, अगर आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे, आप उसको मज़ीद एक्सप्लेन करें कि व्हाट यू एग्जैक्टली वांट, उसको मज़ीद कॉन्टेक्स्ट बताएं उस सिनेरियो के बारे में जिस चीज़ के बारे में आपको कंटेंट चाहिए। तो और उसके बाद फिर आप उसको मज़ीद भी उसमें चेंजिंग्स कर सकते हैं। So so this is a very good tool, इसको बहुत जगह पे यूज़ मैं करता हूँ वेबफ्लो वेबसाइट्स के अंदर, जहाँ पे लॉरम एप्सम बाकी लोग आप यूज़ कर रहे होते हैं, तो मैं लॉरम एप्सम की जगह पे ChatGPT generated content use कर रहा होता हूँ। तो it looks real, लेकिन वो रियल नहीं होता, लेकिन एटलीस्ट मेरे डिज़ाइन को एडजस्ट करने में, क्लाइंट को एक डेमो दिखाने में वो चीज़ें लुक्स गुड। तो ये थी जी आज की video. Thank you so much.